तेरा अप्रेल सन 1699 कवे साखी कवे एतिहासिक दिन जो कभी न भूलने वाला दिन है क्योंकि इस दिन कुरु गोबिन सिंग जी ने सिख धर्म की नीव रखी थी गुरु जी केस कड में अपने सिहासन पर विराज मांग थे कहते हैं उस समय आप जी का चेहरा रब्बी नूर से एकदम चमक रहा था दिवान सजा हुआ था और 80,000 से जैदा संगत गुरु जी के आदेश अनुसार एकतित हो चुकी थी तब ही गुरु जी अपने सिहासन से उठे और म्यान से अपनी तलवार को निकाल कर ललकारते हुए बोली है कोई वीर जो मुझी अपना शीश भेंट करी गुरु जी के मुग से ऐसा आदेश सुनकर बहुत से लोग डर कर वहां से चुपके से चले गए तब गुरु जी ने दूसरी बार फिर से ललकारा कहते हैं जब आपने तीसरी बारी जोर से ललकारा है कोई वीर जो मुझी अपना शीश भेंट करे तो सबसे पहले लाहोर का खत्री दियाराम उठ खड़ा हुआ और हाथ चोड़ते हुए बोला हे गुरु जी मैं शीश देने के लिए हाजिर हूँ इतिहास में दर्च है उस वक्त उस बहादुर वीर को गुरु जी अपने साथ तंबू में ले गई और अपनी तलवार से उसका शीश धर से अलग कर दिया तलवार चलाने के आवाज बाहर बैठी संगतों ने सुनी तो वे सारे हैरान परेशान हो गए कि आप गुरु जी क्या करने वाले हैं और क्यूं तंबू से बाहर आकर गुरु जी खूंसे भरी तलवार लिए ललकारते हुए बोले है कोई वीर जो मुझे अपना शीश भेंट करे तब वहाँ बैठा भाई धरम चन उठकर बोला मैं हाजिर हूँ गुरु जी इसी प्रकार भाई मोकम चन जी भाई हिम्मत राए और भाई साहिब चन गुरु जी के समक्ष कुल पांच वीर हाजिर हुए एक एक करके गुरु जी उन सभी को तंबू में ले जाते और उनका शीश धर से अलग करके बाहर आ जाते तंबू के अंदर क्या हो रहा था केवर आवाज सुनकर और खूँ से बरी तलवार देखकर संगत ने अंदाजा लगाया कि गुरु जी ने बारी बारी सभी युवकों के शीश धर से अलग कर दिये होंगे तभी तो उनकी तलवार हर बर खूँ से भरी होती थी कहते हैं कि तभी एक चमतकार हुआ गुरु जी तंबू के अंदर जाकर पांचों युवकों को नई वस्त्र पहना कर अपना सिख बना कर बाहर ले आए ऐसा अदबुत द्रिश्य देकर सारी संगत हैरान हो गई और सभी सोश्रे पर मजबूर हो गई कि जिनके शीश कट चुके थी वे फिर से सही सलामत कैसे हो गई वास्तम में गुरु गुबिन सिंग जी गुरु नानक तेव जी की दस्सी जोत है पूरे गुरु होने के साथ सभी कलाओं में भी वेसंपूरण है इसलिए इसमें हैराने वाली कोई बात नहीं क्योंकि आप जी सब कुछ कर सकने के योग्य है उस समय आप जी ने तंबू पे जो लीला रचाई वह तो केवल आप जी ही जानते हैं कहते हैं कि गुरु जी ने तब उन सभी पांच प्यारों को अपना सिख बना दिया फिर आप जी के द्वारा खंडे बाटे का अमरित त्यार किया गया पांचो प्यारों को आप जी ने अमरित पान कराया अपने सिखों को नाम दिया भाई दिया सिंग, भाई धरम सिंग, भाई मुखकम सिंग, भाई हिम्मस सिंग और भाई साहिब सिंग जी इसके बाद गुरु जी को पांचो प्यारों ने अमरित पान कराया उस समय उन्होंने गुरु जी से कहा हे महाराज आपकी अग्यानुसार हम सबने आपको शीश भेंट किये तो आप जी हमें क्या भेंट करेंगे इतना सुनकर गुरु जी बोले धर्म की रक्षा हे तू मैं परिवार समेथ खुद को कुर्बान कर दूँगा गुरु जी ने खुद अमरित पान करके अपने सारे परिवार को भी अमरित धारी बना दिया इसके साथ ही बहुत से लोगों ने भी अमरित पान किया उस वैसाखी वाले दिन गुरु जी ने खालसा पंथ की स्थापना की वास्तम में खालसा का अर्थ है शुद रूप जिसमें कोई विकार ना हो गुरुजी ने समूव संगत को सुन्देश दिया कि खालसा पंथ किसी जाथपाद को नहीं मानता समाज के सभी लोगों को यह पंथ बराबरी का दर्जा देता है उन्होंने सभी को सिखी की मत अनुसार चलने का उपदेश दिया अब प्रशन उठता है कि गुरुजी को एक अलग से तीसरा धरम खालसा पंथ बनाने की जरूरत क्यों पड़ी उस समय मुगल शासकों के जुलम इतने बढ़ चुके थे कि हिंदू लोग उनसे इतना डर गए कि वे लगातार मुस्लिमों के खोफ तले दबे जा रहे थे अपनी रक्षा की खाते वे मुस्लिम धरम जब्रन अपनाने पर मजबूर हो चुके थे जिस से हिंदू धरम लुप्त होने की कगार पर पहुँच गिया उस भयावय स्थिति को समझते हुए गुरु गोविन सिंग जी ने जुलम के खिलाफ तलवार उठाना ही उचित समझा गुरु जी सभी धरमों को एक समान समझते थे वे हैं मुस्लिम जाती से नफरत नहीं करते थे बलकि केवल जुलम के खिलाफ थे आपको किसी जाती से घरिना नहीं थी अगर आपको मुस्लिम जाती से नफरत होती तो फिर पांच सो पठान जो बुद्दु शाने आपके पास नोकर रखवाए थे उन सब को आप जी क्यों रखते यदि आप हिंदू के बक्षपाती होते तो फिर आप जी मसंदों को सजाएं क्यों देते इन सभी प्रमानों से यह सिध होता है कि गुरु गोविन सिंग जी केवल पाप के दुश्मन थे ना किसी जाती विशेश के आप जी का जन धर्म की रक्षा और पाप को नाश करने के लिए ही हुआ निरंकार की ओर से जिस काम के लिए धर्ती पर प्रगट हुए बस जीवन का सारा समय उसी को पूर्ण करने में लगे रहे गुर्गदी पर बैठते ही आप जी ने सारी संगत को हुकम दिया कि जो हमारे लिए अच्छे गोड़े और शस्त्र लाएगा वे है हमारी कृपा का पात्र बनेगा आप जी की आग्या की पालना करते हुए संगते अच्छे गोड़े और शस्त्र भेंट करने लगी काफी मात्रा में सेना और शस्त्र इकठे होने पर गुरु जी ने तब मुगलों के खोफ से डरेवे हिंदों को अम्रित पान करवा कर उन्हें अपना सिख सजा कर नीडर और शक्ति शाली बनाया गुरु जी ने अपने अम्रित धारी सिखों को पांच ककार भेंट किये जिन में केस, कंगा, कच्छेहरा, कड़ा और क्रिपान शामिल है और उन्हें हुकम दिया कि आज के बाद जिसने हमारे साथ जुड़ कर रहना और जिन्दिकी को सफल बनाना है, अम्रित धारी बनकर इन पांचों ककारों को धारन करना उसके लिए अत्यंत जरूरी है गुरु जी ने जोर देते हुए कहा कि जब जुल्म असहनिय हो जाए तभी किरपान उठानी है, जो लोग अपनी रक्षा ना कर सके, उनकी रक्षा हे तु सच्चे सिक को तलवार उठानी चाहिए इस तरहां गुरु जी ने लोगों को गीदर से शेर बनाया यह बात शिर्गुर गोबिन सिंग जी के इस शब्द से सिध होती है चिडियन ते में बाज तुडाऊं, गिदरो तो में शेर बनाऊं, सवालाग से एक लडाऊं, तब या गोबिन सिंग नाम कहाऊं गुरु जी को सरबंस्तानी के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि पांच प्यारों को दिया वचन आगे जाकर आपजी ने पूरा करके दिखाया हिंदु धर्म को बचाने के लिए आप जी के पिता और सिखों के नोवे गुरु शिरगुरु तेग पहादुर जी ने दिली के चांदनी चोंख में अपना शीश कुर्बान किया आप जी के बड़े साइब जादे बाबा अजीस सिंग जी और बाबा जुजार सिंग जी ने चमकोर के युद में अपने आपको कुर्बान कर दिया और आपके दोनों छोटे साइब जादे और माता गुजरी जी ने सरहंद में अपने आपको कुर्बान कर दिया अंत में गुरु जी को भी शहादत देनी पड़ी गुरु जी द्वारा अमरित की शक्ती ने धर्म पर कुर्बान होना सिखाया शरीर के बंद-बंद कटवा कर भी गुरु के सिखोने उफ तक न की आप जी ने मुगलों के खोफ से डरे हिंदों को अमरत्व परदान किया अपनी सारी उमर दुखों के बन में बिताई खाल सा पंथ बनाने के लिए आप जी ने अनंदगड और होलगड किले की स्थापना की इसके साथ ही भंगानी का यूद भी लड़ा गुरुजी की अपार क्रिपा है हम सभी पर आप जैसा सर्बंस्तानी, बलिदानी, क्रिपालू, शूरवीर और कोई नहीं अमरित के पुंझ अपने प्यारे गुरुजी के आगे सिर्श रद्धा से जुख जाता है जब आपकी कुर्बानिया याद आती है धन धन शिरी गुरु कोपिं सिंग जी महराज वाहे गुरुजी का खाटसा वाहे गुरुजी की फते